बहादुर हो तो आप जैसा हो, नहीं तो ना हो लेकिन एक बात बिताईए, आप अलादीन के बूत का सामना कैसे करेंगे? बूत नहीं अली साब, चुहा कही है चुहा चुहा? क्या खूप का है? आप चुहा और वो आपका जिन मोटा हाथी आप दिया तो वो आपकी मोटी बाती, आप उढ़े ना तो आपका प्यारा नाती क्या बात है बाबा? अली साहब, चुहा वालादीन का भूत है, हम नहीं अब हम उस चुहे को अपने बिल से निकाल कर खुद पकड़ेंगे वो दो रातों से सून मिनार जा रहा है, अब हम वहाँ जाएंगी और उसे अपने हाथों से फिर उसे एक बार फिर उसे क्या वजिर अला पूरी बात कहिए ना बात करने का वक्त खत्म हो चुका अब काम होगा और ये बात आप मुझसे राज रखेंगे वजीर अला ना एक जगडा हुआ ना दिक्कते दो तीन आई अली जफर की बीच में रुख अला दीन आई अली सहाब हम आप की इनी अदाओं पे तो कायल है आप रूट से हैं तो बड़े ही अलग अंदास हों खैर सुनिया हम सोन मिनार जाएंगे वो इसलिए क्यूंकि मच्छली को फसाने के लिए जाल का होना बहुत जरूरी होता है हमारे पीछे पीछे वो भी आजाएगा अब कल हमारे इस किराक इजन से तो वो बज़ गया लेकिन आज वो नहीं बचेगा वाह वजीरियाला बदला लेने का अंदास भी आपका बिल्कुल अलग है जाएए उम्मीद करता हूँ कि आप अपने काम में कामियाब हो अली सहाब आप उम्मीद नहीं यकीन रखिये हम पर क्योंकि आप हमारे दोस्त हैं आप हमारे साथ चलेंगे इस बात का मौइना करने के लिए सोन मिनार को मकमल करने के लिए और कितना सोना हमें आप से चाहिए और आपको हमें कितना सोना देना होगा चलेंगे ना बेशक माशालला हम जरा इस्तिंजा करके आते हैं कहानी ने ये कौन सा नया मोड ले लिया दो जिसमें एक जान तो सुना था पर अली और अलादीन तो एक जिसम और एक जान है तोनों एक साथ सोन मिनार कैसे पोँचेंगे क्या पर आखा आखा ये तो ये सब आप ऐसे अरे पर क्या क्या सब ये सब क्या कर रहे हो, कोई तो पूरी बात बोलो आका, एक ही जगह पर अली और अलादीन का बूथ कैसे आ सकते हैं? आका, हमारे पास ताकते हैं, पर बहुत कम, हम तीनों की ताकते मिला कर भी हम जीनू का सामना कैसे करेंगे? और इस वक्स वो जंगली भालू? मेरा मतलब आपका प्यारा जिनू बहुत गुस्र में होगा हमें हर कदम संबल के उठाना पड़ेगा वरना इतना तर, इतने सवाल और उससे भी ज्यादा अपने आका की काबलियत पर शक? ना डर, ना सवाल, ना शक, सिर्फ आपकी फिक्र है आगा? जानता हूँ, और मैंने पहले से सब कुछ सोच लिया जफर के साथ अली सोन मिनार जाएगा और अला दीन का भूत भी जब देखो तब बावर्ची खाने में पावर्ची खाने में? अरे रुकसार बहन, जब देखो तब बावर्ची खाने बावर्ची खाने कितना काम करोगी? तुम्हें आराम की सख जरूरत है यहां बैठो, बैठ जाओ मेरी बहन मुझे बिलकुल अच्छा नहीं लगता कितनी मेहनत मशक्कत करती हो? किस लिए? हरी हम सम है ना जब देखो का आय यह देखो रुकसार बहन, तुमने हमारी जिंदगी में मिठास घुल दी है यह जलेबिया, यह चिवईया, यह हल्वा सब तुम्हारे लिए खौौौौ। यह सर का दर्दाज मेरी जान ले लेगा रुकसार बहन, इस बिना आलू के समोसे का मतलब है, तुम आराम करो तुम्हें कैवा बनाने की क्या ज़रूरत है, तुम्हें आराम की ज़रूरत है, है ना तुम उठो, रुकसार को आराम किस तक ज़रूरत है पर इन्हें आराम की ज़रूरत नहीं, आराम की ज़रूरत मुझे अगर मुझे कैवा नहीं मिला न, तो अरे, तो, क्या तो वो हमेंसे एक के जिस्म पे कबजा कर लेगी और बाकिसलब का कतल कर देगी समझी परक उतर दूँगी तुम्हारे क्योंकि मुझे पता चल गया है कि तेरा बापे कबाड़िया है और तू भोली नहीं बलके अवल दरजे की जूटी है समझी इसलिए अलादीन की रूर को खुश करने में तू हमारी मदद करेगी रुकसार महन देखो क्या कह रही है बहु चाची जान वो मैं सब के लिए कहवा बना कर ला रही थी तू पूछना चाहती थी आप पिएंगी ना क्ली साहब सोन मिनार का मौायना तो बहार से कर लिया आपने तू दरा अंदर चल के भी तो देखें कि इसे मुकमल करने के लिए और कितना सोना लगेगा मुझे लगा कि आप यहां खतरनाग मज़ेदार खेल खेलने आएं भूत पकड़ने आएं लेकिन आप तो सोन मिनार में अंदर जाके आम की पातों में उल्जिये हुएं अली सहाब ये हमारी सिंदगी की उल्जन नहीं बलकि हमारी सिंदगी का मकसद है बूत अपना काम कर रहा है हम अपना काम कर लेते हैं पैदरीन मैं खेल कुछ सोन मिनार में आगे बढ़ांगा और टोली बहां शेहर में या लगा हमारी मदद करना बलादीन के भूत के बच्चे तुलोएगा तडपेगा तरके भागेगा लेकिन मैं तुझे भागने रहे दूँगा कम है तो यहां आ के दिखा रुकसार का काम करकर के एक तो मेरी कमा टूट रही है तुमें जली ब्या खानी है बस एक ही दिन में तुम्हारी कमा टूट गए मेरा सोचो बड़्सों से तुम्हे पाल पाल के मैं पूरा का पूरा टूट चुका हूँ यह चक्र जैसी ज़वान बंद रखो, समझें? क्यों फिरदोर्ष चाचा? तोने में पीतल मिलाना बंद किया या नहीं? यह वाज तो इस मक्मरे से आ रही है यानि अलादिनका बूत यहाँ पर आगया है इस आख भी तोपी के तोपी? सारी अम्रत तुमने मासूमों को टोपी बिनाई आज टोपी पहनने की बारी तुम्हारी आगा आप सब की पूल खुलते रहिए अश्फाक मिया अपने भाई की जमीन हड़के खुश हो मुस्तफा चाचा नाजनीन चाची की किसमत देखो सारी उम्र लोगों को कीमती कहके कबार बेशती रही अब जब बेटे के निकाह की बारी आई तो संदी भी कबारी निकले तुम सब के बीच अपने दिलों में जूट कमीना पन और रास चुपाए और भी कई कमीने मकार छुपे हुए हैं जो मासूओं को लूटते हैं जिने सजा मिल ली चाहिए मैं उन सब का सच तुम्हें बता सकता हूँ पर सच पर सिर्फ सचाई का हक होता है तुम जैसो का नहीं मैं बेकुसूर था फिर भी मुझे दिवार में जिन्बा चुन्वा दिया गया और तुम सब तमाशा देखते रहें मुझे कोशते रहें मेरी अम्मी को पत्थर और ताने मारते रहें तब मेरी किसी ने नहीं सुनी अब मैं किसी की नहीं सुनूंगा तुम सब को सजा दूंगा कर दूंगा शुक्रे लाटले तरकीब की चाधर में दिक्कत की एक भी सलवट नहीं आई किसी की भी आवास सुनके उसकी नकल करने वाली मेरी इजाद तू मेरे बहुत काम आई और खेल के अगले पड़ाओ में ये मेरे काम आएगी बुल-बुल-चाचा लंगुटी चाप बुल-बुल-चाचा मैं चला वे बहतरीन वजीर आला बहतरीन मतलब मैं पुरी दुनिया घुमा हूँ बहुत कुछ देखा लेकिन आप जिसाए शैतान मैं इसमान नहीं देखा वजीर आला सोन मिनार में हैल जैसा महौल बांद दिया क्या बात है अली सहाब हम अपने दोस्त के लिए वक्त को पांध लें महौल के चीज है अंकोती चाओ जिन से जात होगे हो तुम अब आ रहे हो मुझे लगा तुम कोछ हो गया मेरी इतनी फिक्र मैं भी आ गया बुलबुल चाचा का इजाद भी आ गया और तुम लोगों का तौफा भी तौफा? चलिए भी मेज बजीरियाला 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 यह हमारा सुबन मिनार है कोई बाग या बागीचा नहीं कि आप तफरी करने निकल पड़े बजीरियाला मैं आपकी दावत में खलल डालने के लिए आपसे बहुत-बहुत माफी चाहता हूँ पर बात ही कुछ ऐसी है वजीरियाला आज लोगों को बगदाद के बाजार में बाई मेरे बाई अलादिंगा भूत दिखा उसने ना सर्फ सब को धंकाया बल्के अपने मगबरे की दिवार भी आदी तोड़ दी पूरे शहर में धैशत का महौल है वजीरियाला वजीरियाला आपने कहा था कि आप उस भूत का स्तामना करेंगे इसलिए मैं फॉरन ये ख़बर आपको देने यहाँ चला आया वजीरियाला जल्दी चलिए बाई मेरे बाई अलादिन का भूत अभी भी वहीं कहीं होगा वल्लू मेरा मतलब गुल्लू बिल्कुल ठीक कह रहा है वजीरियाला इससे पहले कि दुश्मन अपनी अगली चाल चले हमें उस पर जाकर हमला कर देना चाहिए थोन मिनार चलो, शहर चलो, हमला करो, बस करो ऐसा कोई और कहता ऐसा कोई और कहता लेकिन हम नहीं कहेंगे तो आप चलेंगे ना? सुनो, दिलाल तो तुम जाके सिपाईयों का पहरा बढ़ा दो समझ में आई तो हमारे बात आप कब आएंगे? आएंगे हम, आएंगे यहां का काम खतम करके फिर हम आएंगे आदाब वजीर आला आपको नहीं लगता कि आपके आवाम को आपकी जरुवत है अगर आप वहां जाएंगे तो बगदाद के लोगों की हिम्मत बढ़ेगी नहीं हमारे इस वक्त वहां होने से आवाम की हिम्मत नहीं बलके अलादीन के उस भूत की हिम्मत बढ़ेगी क्या मतलब मतलब यह एक अली साहब अलादीन का भूत चाता है कि हम उसके साथ खेल खेलें वह एक चाल चले पर उसके बाद हम दूसरी चाल चलें पर वजीर आलादीन का बूत हमारा पीछा करते करते यहां तक आएगा और हम उसे पकड़ लेंगे और वो आया तो नहीं ना हम यहां है और वो वहां पाज गया सहर अली सहाब हमें तो लगता है वो चुआ हमसे डर गया डरेवे तुश्मन को हम और नहीं डराएंगे बल्कि हमाले चिराक के जिन से खतम कर देंगे चिराक के जिन जिन हमें इस बात का इल्म हुआ है कि अलादीन का भूत उसके मगबरे के आसपास देखा गया है मगबरे के? हम चाहते हैं कि तुम उस अलादीन के भूत का खेल हमेशा के लिए खतम कर तू कि या सोच रहे हमारे जिगर के चले हो आका मैं ये सोच रहा हूँ आज अगर उस अलादीन का भूत मेरे हाथ लग गया तो मैं उसका चाहाल करूँगा बातुरीन प्यार जहर है जिन कहर है चाहँ जिनिविनी तयार प्रीशाब आप अफे करना करें आप खाना काई आप शुकर है वो भूत हमारे पिछे पिछे शहर चुला गया अबाम तरती रहे मरती रहे हमें से क्या हमें तुसरा अपनी फिकर करनी है प्रवादी काँ शराख के जिन समालेगा जो पतला रहे वो गम खाय जिसे मैं जाहू उच्जम जाए अंगली में अंगुठी अंगुठी में कमीना आज हम मिलकर बनाए कोई मिसाल पुझ जाए वहम से सोन मिनार की सारी मशाल जो प्रवादी के जाए वहम से सब्सक्राख को या अंधेरा जी कि आए अंधेरा हुआ है जो किया अंधेरा हुआ है अंधेरा हुआ है मुझे मुझे डर लग रहा है मुझे बचाईया वजीर आला मुझे बचाईया अरे आप मतलब आपने आपको थमा लिए आ आपक अपराईया मत जरसल हवासे मशाले बुझ गई हूँगी यह यह आवाज है कैसी वजीर आला देखिया अली साब हम यहां ब्रेकिस्तान में है अरे को सो मील दूर जाहर से भात है जाहर से बात है अथी आवाज हूए ह मैं गी टीजेले गहे हैं वा अरे आप का झालम का बूघ तो नहीं आगiam यौ स Mississippi अरे वजीरेधाला, वह आपकी तरए नसटनी है मेरेजे तरए मिस दोड़ी नहीं वो तर बूत तहाए बोगे चाहिए क्या हुआ नहीं, विल हुण